नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं NEET 2022 एग्जाम के एडमिट कार्ड के बारे में। जैसा कि आपका एग्जाम 17 जुलाई को होने वाला है, ऐसे में अब 7 दिन भी नहीं बचे हैं, लेकिन अभी भी एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है। तो ऐसे में हम बात करेंगे कि एडमिट कार्ड कब आएगा, इसके साथ ही एडमिट कार्ड आपको कैसे डाउनलोड करना है। इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले कमेंट बॉक्स में आप अवश्य बताइएगा क्या NEET एग्जाम पोस्टपोन होना चाहिए या फिर नहीं। अब वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। आपको बता दें, वैसे तो NEET का जो एडमिट कार्ड होता है वो 15 दिन पहले जारी कर दिया जाता था, लेकिन पिछले साल के बारे में बात करें तो पिछले साल भी जो सेंटर है वो पहले जारी कर दिया गया था, ताकि स्टूडेंट के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाए और वो अपने सेंटर पर जा पाए। इसलिए एडमिट कार्ड अब लेट जारी किया जाता है। पिछले साल 5 दिन पहले एडमिट कार्ड जारी किया गया था। ऐसे में कल 11 या फिर 12 जुलाई को एडमिट कार्ड जारी हो सकता है। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि एडमिट कार्ड आपको कैसे डाउनलोड करना है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको अपने मोबाइल के अंदर या फिर कंप्यूटर के अंदर गूगल या फिर कोई भी सर्च इंजन खोल लेना है और टाइप करना है education India live dot com. क्या आप टाइप करेंगे education India live dot com, ये आप टाइप करके सर्च कर लेंगे। दोस्तों आप जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने ऊपर ही एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये वेबसाइट जो यहाँ पर शो की जा रही है इसे आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट ओपन होने के बाद आप सबसे ऊपर या फिर हो सकता है कि कुछ थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ये एक पोस्ट देख पाएंगे, NEET admit card 2022 release date और जो है NEET Admit Card कैसे डाउनलोड करें, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप ये जो जानकारी यहाँ पर दी गई है इसे आराम से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर हर एक चीज़ के बारे में बात की है, पोस्टपोनमेंट के बारे में भी बात की है कि क्या NEET का एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है या फिर नहीं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ NEET के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। फोन में भी आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप कैंडिडेट एक्टिविटी का एक पेज देख पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आप अभी फिलहाल जो है इमेज करेक्शन और advance intimation of examination city, ये दो ऑप्शन यहाँ पर आप देख रहे हैं, लेकिन इसके जस्ट ऊपर आपको admit card for NEET UG 2022 देखने को मिलेगा। उस पर आप क्लिक करेंगे, अपने application number, date of birth और इसके अलावा आप सिक्योरिटी पिन यानी कैप्चा कोड डालेंगे और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका एडमिट कार्ड स्क्रीन पर होगा, जिसे आप प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट कर सकते हैं। ये थी पूरी जानकारी एडमिट कार्ड को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप अभी लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।